jharkhand news में आपका स्वागत है। चलिए जानते हैं सुबह से लेकर शाम तक की तमाम बड़ी खबरों को। इससे पहले आप Jharkhand के किस जिले से news को देख रहे हैं, हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताइए। साथ ही डेली अपडेट रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को दबाना बिल्कुल ना भूले। आज का लाइक एम 500 है, उम्मीद करते हैं आप इसे जरूर पूरा करेंगे। Jharkhand में बच्चों को मध्याह्न भोजन मिल रहा है या नहीं, जांच के लिए बना नियम। Jharkhand सरकारी स्कूलों में कक्षा एक से आठ के बच्चों को पीएम पोषण योजना के तहत मध्याह्न भोजन मिल रहा है या नहीं, इसे देखने की जिम्मेदारी पहली बार प्रखंड साधन सेवियों, बीआरपी तथा सीआरपी को भी दी गई है। समग्र शिक्षा अभियान के तहत कार्यरत ये शिक्षाकर्मी प्रत्येक दिन दस स्कूलों का भ्रमण कर इसकी निगरानी करेंगे तथा प्रखंड शिक्षा प्रसार पदाधिकारियों के माध्यम से जिला तथा मुख्यालय को रिपोर्ट भेजेंगे। Jharkhand राज्य मध्याह्न भोजन प्राधिकरण के अनुरोध पर Jharkhand शिक्षा परियोजना परिषद की निदेशक किरण कुमारी पासी ने इस संबंध में आदेश जारी कर दिया है। वर्तमान में Jharkhand के सत्रह जिलों में कक्षा एक से आठ के स्कूलों में संचालित करने के साथ साथ नियमित मध्याह्न भोजन संचालित करने के निर्देश हैं। Jharkhand में बयालीस सौ करोड़ का होगा स्वास्थ्य बजट। कोरोना की दूसरी लहर के दौरान उत्पन्न स्थितियों से सीख लेते हुए Jharkhand सरकार इस बार अपने बजट में स्वास्थ्य पर फोकस करेगी। इस कारण इस बार स्वास्थ्य के बजट में लगभग इकतालीस प्रतिशत की वृद्धि करने का निर्णय लिया गया। Jharkhand सरकार वर्ष दो हज़ार बाईस-तेईस के बजट में स्वास्थ्य के क्षेत्र में बयालीस सौ करोड़ रुपए का प्रावधान करने जा रही है। पिछली वर्ष महज उनतीस सौ तिरासी करोड़ रुपए का ही स्वास्थ्य बजट था। बजट में नई योजनाओं की बात करें तो इस बार Jharkhand सरकार का फोकस स्वास्थ्य क्षेत्रों में सूचना तकनीकी तथा आईसीटी के अधिक से अधिक प्रयोग का है। लोहरदगा में आईडी ब्लास्ट, कोबरा के दो जवान घायल। Jharkhand के लोहरदगा जिले के उग्रवाद प्रभावित इलाके बुलबुल में उग्रवादियों की तलाश में गई पुलिस को नुकसान उठाना पड़ा है। बुलबुल इलाके में पुलिस के जवान उग्रवादियों के विरुद्ध छापेमारी अभियान चला रहे थे। इसी दौरान कोबरा के दो जवान दिलीप कुमार एवं नारायण दास बारूदी सुरंग की चपेट में आकर गंभीर रूप से घायल हो गए। उन्हें तुरंत हेलीकॉप्टर से Ranchi के मेडिका अस्पताल में इलाज के लिए भेजा गया, जहां इलाज चल रहा है। बताया जा रहा है कि गुरुवार को उग्रवादियों एवं पुलिस के बीच इसी इलाके में मुठभेड़ हुई थी। पुलिस को भारी पड़ता देख उग्रवादी भाग गए थे। Jharkhand में 16 फरवरी को बारिश। पश्चिमी विक्षोभ के कारण 9 और 10 फरवरी को Jharkhand में मौसम का मिजाज बदला था। इसके बाद एक बार फिर 16 फरवरी को बारिश की संभावना है। 15 फरवरी के दोपहर बाद से ही मौसम में बदलाव दिखने लगेगा। इधर 11 फरवरी से राज्य में ठंड बढ़ने लगी है। न्यूनतम तापमान में 4 से 5 डिग्री सेल्सियस की कमी रहने की संभावना है। बता दें कि गुरुवार को राज्य के कई जिलों में सुबह से बारिश हुई, जो दिन भर बादल छाए रहे। वहीं शुक्रवार से ठंड बढ़ने लगी है। ठंडी हवा चलने से लोगों को परेशानी हो सकती है। शुक्रवार से मौसम साफ हो गया है। सुबह में कोहरा या धुंध रहने के बाद आसमान साफ हो गया।
पंद्रह लाख का इनामी नक्सली रविंद्र गांझू को कारतूस सप्लाई करने वाला गिरफ्तार। प्रतिबंधित संगठन भाकपा माओवादी के रीजनल कमांडर और पंद्रह लाख के इनामी हार्डकोर नक्सली रविंद्र गांझू को कारतूस की आपूर्ति करने वाले दो लोगों को Jharkhand एटीएस ने गिरफ्तार किया है। इनमें 24 वर्षीय फजल आलम उर्फ फैजल गढ़वा जिले के हैं, वहीं इक्यावन वर्षीय मंगल गोस्वामी उर्फ बसधरवा जो कि बिहार के रोहतास के रहने वाले हैं। एटीएस के अनुसार दोनों को Ranchi के खादगढ़ा बस स्टैंड के पास से गिरफ्तार किया गया है। कस्तूरबा विद्यालय के शिक्षकों के वेतन में 20 प्रतिशत की बढ़ोतरी। कैबिनेट ने राज्य के कस्तूरबा विद्यालयों के शिक्षकों के वेतन में 20 प्रतिशत की वृद्धि करने का फैसला किया है। राज्य के 203 कस्तूरबा विद्यालयों व संतावन Jharkhand बालिका आवासीय विद्यालय में कार्यरत पूर्णकालिक व अंशकालिक शिक्षकों के वेतन में 20 प्रतिशत बढ़ोतरी की जाएगी। इंडियन स्कूल ऑफ बिजनेस के मनोनयन व एमओयू की स्वीकृति के बाद Jharkhand में अनुसूचित जनजातियों व अन्य परंपरागत वनवासी अधिनियम छः के तहत इंडियन स्कूल ऑफ बिजनेस के मनोनयन व एमओयू की स्वीकृति दी। मैट्रिक इंटर का नहीं होगी गृह केंद्रों पर परीक्षा। मैट्रिक और इंटर की परीक्षा पूर्व निर्धारित केंद्र पर ही ली जाएगी। परीक्षा को लेकर जैक ने पूर्व में जिलों को केंद्र निर्धारण के लिए कहा था। ऐसे में इसकी प्रक्रिया पूरी कर ली गई है। अब दोनों ही परीक्षा गृह केंद्र पर नहीं होगी। यह सहमति गुरुवार को जैक अध्यक्ष डॉक्टर अनिल कुमार महतो और शिक्षा मंत्री जगरनाथ महतो के बीच हुई बैठक में बनी। इस दौरान मैट्रिक और इंटर की परीक्षा गृह केंद्र पर लेने की स्थिति में होने वाली परेशानी पर भी विचार किया गया। दो लाख का इनामी पीएलएफआई नक्सली चूहा गिरफ्तार। दो लाख के इनामी पीएलएफआई उग्रवादी अवधेश जायसवाल उर्फ चूहा उर्फ बिहारी को एसटीएफ व एटीएस की टीम ने बुधवार को उसके गांव से गिरफ्तार किया। वह बिहार के नालंदा जिले के चौकसौरा बाजार का रहने वाला है। अवधेश को पीएलएफआई सुप्रीमो दिनेश गोप का दाहिना हाथ माना जाता है। Jharkhand में असिस्टेंट प्रोफेसर की नियुक्ति प्रक्रिया शुरू। Ranchi के विश्वविद्यालयों में असिस्टेंट प्रोफेसर के नियमित पाँच सौ बावन रिक्त स्थानों को भरने की प्रक्रिया जेपीएससी ने अंततः शुरू कर दी है। यह सुप्रीम कोर्ट के आदेश के आलोक में 15 जनवरी 2019 से रुकी पड़ी थी। वर्ष 2008 यानी 14 साल के बाद अब जाकर नियमित नियुक्ति हो रही है। हालांकि बैकलॉग नियुक्तियां जारी है। आयोग द्वारा नियुक्ति प्रक्रिया संताली विषय में ग्यारह पदों के लिए 26 फरवरी से शुरू की जा रही है। इस विषय के लिए आयोग में 26 से 28 फरवरी 2022 तक इंटरव्यू होगा। j tet के लिए Jharkhand से मैट्रिक और इंटर पास करना जरूरी। Jharkhand शिक्षक पात्रता परीक्षा j tet नियमावली के कैबिनेट ने गुरुवार को मंजूरी दे दी है। कैबिनेट की गुरुवार को हुई बैठक में कुल तिरसठ प्रस्ताव पर सहमति बनी। नई j tet नियमावली के अनुसार अब परीक्षा में शामिल होने के लिए अभ्यर्थी का Jharkhand से मैट्रिक और इंटर की परीक्षा पास होना अनिवार्य होगा। वहीं आरक्षित वर्ग के अभ्यर्थियों को इससे छूट दी जाई है। परीक्षा जैक द्वारा ही ली जाएगी। नियमावली में किए गए बदलाव के अनुरूप अब प्रमाण पत्र की मान्यता आजीवन होगी। पूर्व में प्रमाण पत्र की मान्यता की अवधि सात वर्ष ही थी।
सोना सुवर्ण योजना से चौंसठ लाख लोग होंगे लाभान्वित। कैबिनेट ने सोना सुवर्ण धोती साड़ी योजना के लिए जन वितरण प्रणाली दुकानदारों को प्रति वस्त्र एक रुपये कमीशन देने का निर्णय लिया है। छह माह में चौंसठ लाख लोगों को योजना का लाभ प्राप्त होगा। डीलरों के कमीशन पर एक पॉइंट दो आठ करोड़ रुपए खर्च होने का अनुमान है। कैबिनेट ने जाति प्रमाण पत्र ऑनलाइन के साथ साथ ऑफलाइन निर्गत करने के प्रस्ताव पर भी सहमति दी है। अब तक राज्य में जाति प्रमाण पत्र पूर्णतः ऑनलाइन ही बनाया जाता था। कैबिनेट ने मुख्यमंत्री मेधा छात्रवृत्ति योजना में संशोधन का फैसला किया। पूर्व में मेधा छात्रवृत्ति योजना में लाभुकों की संख्या जिला और प्रखंड की आबादी पर आधारित थी। गुमला से मनरेगा बीपीओ पाँच हजार घूस लेते गिरफ्तार। Jharkhand के गुमला जिले के घाघरा प्रखंड कार्यालय में कार्यरत मनरेगा के बीपीओ विपिन कुमार को एसीबी ने पाँच हजार रुपये घूस लेते रंगे हाथ शुक्रवार को गिरफ्तार कर लिया है। इस संबंध में एसीबी के इंस्पेक्टर शहीद गुलाम अंसारी ने बताया कि घाघरा प्रखंड के जलका ग्राम निवासी संतोष साहू ने एसीबी में आवेदन देकर बीपीओ विपिन कुमार के द्वारा आंगनबाड़ी के कार्य को लेकर पंद्रह हजार घूस मांगने की शिकायत की थी। सत्यापन के बाद मामले में कार्रवाई हुई। सरायकेला में सड़क हादसे में पति पत्नी समेत चार की मौत। Jharkhand के सरायकेला खरसावां जिले के चांडिला थाना क्षेत्र के नारगाडीह गांव के पास टाटा Ranchi मुख्य मार्ग एनएच तैंतीस पर शुक्रवार की सुबह करीब आठ बजे जमशेदपुर जा रही एक कार पहले से दुर्घटनाग्रस्त कंटेनर को पीछे से जोरदार टक्कर मार दी। इससे कार में सवार पति सुरेश करमाली व पत्नी रेणुका देवी समेत चार लोगों की मौत हो गई, जबकि दो लोग गंभीर रूप से घायल हो गए। उन्हें अस्पताल में भर्ती कराया गया है। लातेहार में शिक्षकों ने जिला शिक्षा अधीक्षक के खिलाफ खोला मोर्चा। Jharkhand state primary teacher association ने जिला शिक्षा अधीक्षक निर्मला कुमारी बरेलिया पर गंभीर आरोप लगाते हुए डीसी से शिकायत की है। एसोसिएशन ने जिला शिक्षा अधीक्षक निर्मला कुमारी बरेलिया पर शिक्षकों को मानसिक प्रताड़ित करने और अवैध राशि वसूलने का आरोप लगाते हुए डीसी को ज्ञापन सौंपा। ज्ञापन में कहा गया है कि उनहत्तर शिक्षकों एवं कार्यालय कर्मियों से अवैध रूप से राशि की वसूली की गई है। उगाही की गई राशि की सूची कंप्यूटर ऑपरेटर के द्वारा उपलब्ध कराने के बावजूद भी कोई कार्रवाई नहीं हो रही है, जिससे ऐसे अधिकारियों और कर्मचारियों का मनोबल बढ़ता जा रहा है, जिससे लातेहार के शिक्षक तनाव में काम करने को मजबूर हैं। सातवीं जेपीएससी प्रारंभिक परीक्षा का संशोधित परिणाम होगी घोषित। सातवीं जेपीएससी के प्रारंभिक परीक्षा का संशोधित परिणाम जल्द जारी होगा। जेपीएससी की ओर से इसके लिए हाई कोर्ट में शपथ पत्र दाखिल कर अनुमति मांगी गई है।
आपको बता दें कि कुमार संयम की ओर से प्रारंभिक परीक्षा में आरक्षण देने के खिलाफ याचिका दाखिल की गई थी। पिछली सुनवाई के दौरान अधिवक्ता अमृतांश वत्स ने यह मुद्दा उठाया था कि राज्य सरकार के पास प्रारंभिक परीक्षा में आरक्षण देने का कोई प्रावधान नहीं है, लेकिन इसके बाद भी जेपीएससी ने पीटी परीक्षा में आरक्षण दे दिया। पिछली सुनवाई के दौरान जेपीएससी ने अपनी गलती स्वीकार की थी और उसी के तहत शनिवार को शपथ पत्र दाखिल कर संशोधित परिणाम जारी करने की अनुमति मांगी है। अब इस मामले में अगली सुनवाई 15 फरवरी को होगी। धन्यवाद। यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बगल का बेल आइकन दबाइए, साथ साथ वीडियो को एक लाइक और अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलिए। साथ ही साथ आप हमें कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक अवश्य दें। Thank you.